हेलो एवरीवन, मेरा नाम najeeb khan है और ट्रांसफर ऑफ Property Act 1882 की सीरीज में ये मेरा फिफ्टींथ लेक्चर है या ये मेरी फिफ्टींथ वीडियो है। आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे ट्रांसफर ऑफ Property Act के अंदर सेक्शन 14 के बारे में। देखिए, ये जो सेक्शन 14 है टीपीए का, ये काफी इंपॉर्टेंट है, कॉन्सेप्ट के लिहाज से भी बहुत इंपॉर्टेंट है और इससे काफी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, ये जो सेक्शन 14 है ये डील करता है रूल अगेंस्ट perpetuity. ये सेक्शन डील करता है रूल अगेंस्ट perpetuity. हमें समझ में आ रहा है पढ़ने से कि ये कोई एक ऐसा रूल बताता है जो perpetuity के अगेंस्ट है। Perpetuity का क्या मतलब हुआ? Perpetuity का मतलब हुआ कि कोई इनडेफिनेट पीरियड तक, हमेशा के लिए, कोई चीज जो हमेशा के लिए हो, इनडेफिनेट पीरियड के लिए हो, जिसके अंदर कोई टाइम लिमिट ना हो और हमेशा के लिए वो चल रही हो, उसको बोलते हैं perpetuity, कि कोई चीज की गई है perpetuity में। तो पढ़ने से समझ में आ रहा है कि रूल अगेंस्ट perpetuity, यानी जो इनडेफिनेट पीरियड तक की कोई चीज हमने करी है उसके अगेंस्ट रूल, ताकि वो इनडेफिनेट पीरियड तक ना हो, हमेशा के लिए ना हो। अब जाहिर सी बात है कि अब ये ट्रांसफर ऑफ Property Act के अंदर है, तो जाहिर सी बात है ये ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी के ऊपर होगा। तो perpetuity का मतलब क्या हुआ कि हम कोई प्रॉपर्टी को ऐसे ट्रांसफर करें कि जो हमेशा इनडेफिनेट पीरियड तक, फॉरएवर, हमेशा तक के लिए बंध जाए। तो अगर हम कोई प्रॉपर्टी इस तरीके से ट्रांसफर करते हैं जो हमेशा तक के लिए फंसी रहे, हमेशा तक के लिए बंधी रहे, हमेशा तक के लिए टाई अप रहे, तो हम कहेंगे कि हमने प्रॉपर्टी को ट्रांसफर करा है perpetuity में। तो अब ये क्या कह रहा है? रूल अगेंस्ट perpetuity. तो ये एक ऐसा रूल बता रहा है कि आप प्रॉपर्टी को ऐसे ट्रांसफर ना कर पाए जो हमेशा फॉरएवर इनडेफिनेट पीरियड तक फंसी रहे, टाई अप रहे। तो इसका मतलब है सेक्शन 14 के अंदर ऐसा कोई रूल है कि आप जो प्रॉपर्टी ट्रांसफर करेंगे उसको आप चाहे जितना दिमाग लगा के ट्रांसफर करें, लेकिन सेक्शन 14 ने एक ऐसा रूल बता दिया है कि वो इनडेफिनेट पीरियड तक, हमेशा तक के लिए फंसी नहीं रहेगी। इसी चीज के ऊपर ये सेक्शन 14 डील करता है, रूल अगेंस्ट perpetuity. बहुत बार इस तरीके से ट्रांसफर किया जाता है कि प्रॉपर्टी फंस जाती है, प्रॉपर्टी को फंसाया जा सकता है, तो उसके लिए कुछ छूट दी गई है, जैसे हम लोगों ने सेक्शन 13 के अंदर भी पढ़ा था। सेक्शन 14 एक तरीके से सेक्शन 13 का एक्सटेंशन है और बढ़ा के हमें बताता है, थोड़ी सी छूट और दे देता है, वो भी हम लोग समझेंगे इसके अंदर। प्रॉपर्टी कैसे फंस सकती है ये समझिएगा। जैसे हम लोगों ने सेक्शन 10 के अंदर क्या पढ़ा था, कंडीशन रिस्ट्रेनिंग एलिनेशन, ऐसी कोई शर्त लगाना जिससे आपका पावर ऑफ एलिनेशन छीन लिया जाए। पावर ऑफ एलिनेशन मतलब कि प्रॉपर्टी को डिस्पोज ऑफ करने का पावर, प्रॉपर्टी को फर्दर ट्रांसफर करने का पावर। आपको हम कोई प्रॉपर्टी दें और शर्त लगा दें कि अब आप इस प्रॉपर्टी को किसी और को नहीं दे सकते हो, प्रॉपर्टी फंस गई।
अब जब आप किसी और को नहीं दे सकते, अब आप क्या करोगे? आपको इस्तेमाल करना है, बस आप इस्तेमाल करते रहो उसको। फिर एक बार आपकी डेथ होगी, आपकी औलाद इस्तेमाल करेंगे, वो भी ट्रांसफर नहीं कर पाएंगे, क्योंकि हमने सबसे पावर ऑफ एलिनेशन छीन लिया है कि भैया ये मेरी प्रॉपर्टी बहुत पसंदीदा प्रॉपर्टी है, मैं दे तो दूंगा आपको, लेकिन किसी के पास पावर ऑफ एलिनेशन नहीं होगा। तो सेक्शन 10 ने उसको वॉइड डिक्लेयर कर दिया है, इस तरह की कोई शर्त की कोई मायने नहीं रहेगा। अगर आपके पास प्रॉपर्टी चली गई, अब वो आपकी होगी, आप जैसे चाहे बेचें, जैसे चाहे डिस्पोज ऑफ करें। एक तो तरीका ये हो सकता है प्रॉपर्टी को फंसाने का, अगर हमें बहुत मोहब्बत है प्रॉपर्टी से। दूसरा एक तरीका यह भी हो सकता है कि हम उस प्रॉपर्टी को लेके सक्सेसिव इंटरेस्ट क्रिएट करते चले जाएं, लाइफ इंटरेस्ट क्रिएट करते चले जाएं। जैसे फॉर एग्जांपल हमने एक प्रॉपर्टी आपको दिया कि आपके पास ये जिंदगी भर तक रहेगी, जिंदगी भर तक रहेगी मतलब कि जब तक हमने आपको दिया है, आप जब तक जिंदा हैं, आप इसके कब्जा रहेगा आपके पास, आप इसको एंजॉय कर सकते हैं, इसका कब्जा आपकी जिंदगी भर तक के लिए रहेगा। एक बार आपकी डेथ होगी, आपके बाद ये ए के पास जाएगी, ए की डेथ हो जाएगी, ए के बाद ये बी के पास जाएगी, बी की डेथ होगी तो बी के बाद ये सी को जाएगी। अब यहां पे जो हम सक्सेसिव इंटरेस्ट क्रिएट कर रहे हैं, अगर आप गौर करेंगे तो इसमें किसी के पास पावर ऑफ एलिनेशन नहीं है। आपके पास भी छीने हुए हम, क्योंकि हमने तो शर्त लगाई हुई कि आपके बाद ये बी ए के पास जाएगी, ए के बाद बी के पास जाएगी। जब हम पहले ही बताए हुए हैं कि ये किसके किसके पास जाएगी, तो इसका मतलब है पावर ऑफ एलिनेशन छीन लिया। तो इस तरीके से हम सक्सेसिव इंटरेस्ट क्रिएट कर सकते हैं। तो लॉ ने छूट दिया है कि ठीक है भैया, आप सक्सेसिव इंटरेस्ट क्रिएट करना चाहते हैं, ठीक है कर दीजिए, लेकिन शर्त यह है कि जब आप सक्सेसिव इंटरेस्ट क्रिएट करें तो जितने लोगों को दे रहे हैं उस टाइम पे ट्रांसफर करने के दौरान जब हम आपको दे रहे हैं इस वक्त सारे लोगों को जिंदा होना जरूरी है। आप जिसको जिसको चाहे दीजिए कि ए के बाद बी, बी के बाद सी, सी के बाद डी के पास जाएगी, डी के बाद ई को जाएगी, कोई रोक टोक नहीं है लॉ में। तो इस तरीके से देखिए हम सक्सेसिव इंटरेस्ट क्रिएट कर रहे हैं, तो इस तरीके से लॉ ने कोई रोक नहीं लगाया। तो इससे हमें यह पता चलता है कि फर्स्ट जनरेशन तक, मतलब कि जो हमारी जनरेशन में लोग होंगे हम उन तक तो ट्रांसफर कर सकते हैं, तो लेकिन सब जीवित होने चाहिए, ये भी एक शर्त है। तो ऐसा तो कोई ना पॉइंट आएगा ही आएगा कि कोई ना इंसान की उसमें कोई एक आदमी के पास जब प्रॉपर्टी जाएगी वो हो सकता है मरे, यानी कहीं ना कहीं हमें एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन तक तो प्रॉपर्टी पहुंचानी पड़ेगा कि भाई ए के बाद बी के पास जाएगी, बी के बाद सी के पास जाएगी, सी के बाद डी के पास जाएगी। हम कितने सक्सेसिव इंटरेस्ट क्रिएट कर पाएंगे? कहीं ना कहीं हमें उसको नेक्स्ट जनरेशन में ले जाना ही पड़ेगा। एट लास्ट हमें ये शर्त लगानी पड़ेगी कि डी के आने वाली औलाद पे जाएगी फिर पूरे तरीके से। भाई इस तरीके से कितने सक्सेसिव इंटरेस्ट क्रिएट करेंगे हम एक जनरेशन में, हम कितने लोगों को जानते होंगे? तो हम एक टाइम के बाद ये शर्त उसके अंदर डालेंगे ही डालेंगे अपनी प्रॉपर्टी को बचाने के लिए कि डी के बाद फिर ये डी के आने वाली जो औलाद है ये डी के आने वाली औलाद के पास जाएगी। तो अब सेक्शन 13 के अंदर हम लोगों ने क्या रूल पढ़ा है कि सेक्शन 13 ने ये रूल बता दिया है कि अब अगर आप आने वाली औलाद को प्रॉपर्टी दोगे तो फिर ये लाइफ इंटरेस्ट नहीं क्रिएट करोगे, क्योंकि फिर ये फंस जाएगी।
अगर आने वाली औलाद पे हमने कर दिया तब तो ये फंस जाएगी, फिर हम उसको आने वाली औलाद के बाद ये शर्त लगा देंगे कि उस आने वाली औलाद की जब डेथ होगी तो फिर उसके आने वाली औलाद, फिर उसके आने वाली औलाद, सबसे पावर ऑफ एलिनेशन छीना हुआ है हमने। तो लॉ ने ये छूट दिया है कि आप जिंदा अगर लोग हैं आप जितना चाहो सक्सेसिव इंटरेस्ट क्रिएट कर सकते हो। लॉ ने इस पर रोक टोक नहीं करी है कि अगर ट्रांसफर करने के दौरान सब लोग जिंदा हैं आप ट्रांसफर करिए, कोई रोक टोक नहीं है। लेकिन जहां आपने अल्टीमेट बेनिफिशियरी अगर उसका कोई अनबॉर्न है तो वो आपको पूरी प्रॉपर्टी उसको देना पड़ेगी, यानी आपको पार्शियल इंटरेस्ट नहीं क्रिएट करना पड़ेगा उसके फेवर में, पूरे तरीके से प्रॉपर्टी उसकी होनी चाहिए, लाइफ इंटरेस्ट नहीं होनी चाहिए कि फिर उसके बाद उस बच्चे के पास उसके जिंदगी भर तक रहेगी, ऐसा नहीं चलेगा। अगर हमने ऐसा किया तो ये ट्रांसफर करना वॉइड होगा और प्रॉपर्टी जो है रिवर्ट बैक होके ट्रांसफर के पास चली आएगी। तो ये कुछ तरीके हैं जिनके जरिए प्रॉपर्टी को फंसाया जा सकता है, टाई अप किया जा सकता है। तो एक तो, तो सेक्शन 10 ने वॉइड डिक्लेयर कर दिया जो हम लोग कवर कर चुके हैं, कंडीशन रिस्ट्रेनिंग एलिनेशन, वो ऐसी कोई शर्त जो रिस्ट्रेन करे एलिनेशन को, सेक्शन 10 को हम लोग कवर कर चुके हैं। तो पहले वाले ही जो कि किसी से पावर ऑफ एलिनेशन छीन लेना, सेक्शन 10 ने वॉइड डिक्लेयर ही कर दिया है। अब जो दूसरी वाली शर्त है कि प्रॉपर्टी को हम उसके जो वेस्टिंग को, उसको वेस्ट करने को पोस्टपोन करते जाएं कि ये अल्टीमेट किसके पास जाएगी, तो उसके लिए सेक्शन 14 ने हमें एक टाइम लिमिट बताया है कि आप किस हद तक प्रॉपर्टी को वेस्ट करने से, वेस्ट करने को पोस्टपोन कर सकते हैं। अब थोड़ा सा यहाँ पे एक चीज और समझ लीजिएगा, वेस्ट का मतलब क्या होता है। हमने यहाँ पे जो वर्ड इस्तेमाल किया वेस्टिंग करने को, जब हम प्रॉपर्टी किसी को ट्रांसफर करते हैं या तो एक vest, vesting interest, vested interest create होता है या तो कंटिंजेंट इंटरेस्ट क्रिएट होता है। अभी हम लोग आगे पढ़ेंगे ट्रांसफर ऑफ Property Act, थोड़ा सा ब्रीफ में समझ लेते हैं। अगर हमने कहा कि आपके फेवर में, आपके फेवर में वेस्टेड इंटरेस्ट क्रिएट हुआ तो इसका मतलब प्रॉपर्टी आपकी हो गई। अब अगर आपको कुछ हुआ, आपकी डेथ हुई, तो प्रॉपर्टी आपके लीगल एयर्स के पास जाएगी, क्योंकि वेस्टेड इंटरेस्ट क्रिएट होने का मतलब कि प्रॉपर्टी आपकी। और अगर कंटिंजेंट इंटरेस्ट क्रिएट होता है तो इसका मतलब है प्रॉपर्टी अभी आपकी नहीं हुई है। इंटरेस्ट कंटिंजेंट है, कोई शर्त लगी है, जब वो शर्त आप फुलफिल करेंगे तो प्रॉपर्टी आपकी होगी, लेकिन अभी शर्त आपकी नहीं है। और अगर कंटिंजेंट इंटरेस्ट में आपको कुछ हो गया तो प्रॉपर्टी आपके लीगल एयर्स, उत्तराधिकारी, आपके जो इनहेरिट करते हैं प्रॉपर्टी, उनके पास नहीं जाएगी, बल्कि रिवर्ट होकर मेरे पास चली जाएगी। तो दो तरीके के इंटरेस्ट क्रिएट होते हैं प्रॉपर्टी को ट्रांसफर करने में, ये हम लोग अभी आगे चल के टीपीए में पढ़ेंगे, वेस्टेड इंटरेस्ट, कंटिंजेंट इंटरेस्ट। तो सेक्शन 14 हमें बताता है कि आप किस हद तक प्रॉपर्टी को जब हम वेस्ट करते हैं, वेस्टेड इंटरेस्ट क्रिएट करते हैं, उसको कब तक पोस्टपोन कर सकते हैं। अभी हम लोग इसको समझते हैं। तो एक रूल जो था कंडीशन रिस्ट्रेनिंग एलिनेशन, उसको सेक्शन 10 ने वॉइड डिक्लेयर कर दिया है। उसी तरीके से ये दूसरा सेक्शन है सेक्शन 14। अब ये रूल अगेंस्ट perpetuity, कि अब आपने प्रॉपर्टी के इस तरीके से ट्रांसफर किया है कि वो हमेशा तक के लिए फंसी रहे, उसके लिए ये रूल बताता है कि रूल अगेंस्ट जो perpetuity के अगेंस्ट हो, कि जो आपने सक्सेसिव इंटरेस्ट क्रिएट करा है इस, इस तरह से आप कितने टाइम तक प्रॉपर्टी को टाई अप कर सकते हैं, कितने हट, कितने वक्त तक उसको फंसा के रख सकते हैं। इसी चीज के ऊपर है सेक्शन 14, ठीक है। इसके बेयर एक्ट की लैंग्वेज में हम लोग बाद में जाएंगे, अभी आपको नहीं समझ में आएगी बेयर एक्ट की लैंग्वेज, पहले हम लोग इसके अंदर जाके इसकी डिटेल्स को समझते हैं। देखिए, अब और इसके अंदर बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने मुझे Facebook, Instagram और Twitter के ऊपर फॉलो नहीं किया है तो जल्द से जल्द फॉलो कर लीजिए। Instagram पे मेरी आईडी है najeebkhan11, जो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी। देखिए, अब हम लोग इसमें आगे बढ़ते हैं। एक एक पॉइंट जो हमने आपको बताए हैं पूरे वही हैं, आप इसको समझिएगा। Where property is transferred in favor of an unborn person subject to a prior interest created by some transfer in favor of certain living person, then according to section 13 of TPA Act, the entire remaining interest of the transfer must be conveyed to him. अब अगर आपने मेरी सेक्शन 13 के ऊपर वीडियो नहीं देखी है तो सबसे पहले काम क्या करिए कि इस सेक्शन 14 के ऊपर वीडियो देखने से पहले सेक्शन 13 वाली आप वीडियो देखिए। उसमें हमने आपको बहुत अच्छे से डिटेल में समझाया है कि किस तरीके से हम अपनी प्रॉपर्टी किसी अनबॉर्न पर्सन तक ट्रांसफर कर सकते हैं। सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए एक आने वाली औलाद के पास, किसी के आने वाली औलाद तक, अनबॉर्न पर्सन के पास प्रॉपर्टी किस तरीके से ट्रांसफर कर सकते हैं, हमने आपको उसके एक एक रूल बताए हैं सेक्शन 13 के अंदर। तो सेक्शन 13 के अंदर हमें क्या बताया गया है कि एक अनबॉर्न पर्सन, जो बच्चा अभी पैदा नहीं हुआ है, जैसे फॉर एग्जांपल हमने कहा कि हम आपके आने वाली औलाद, यानी अभी आप शादीशुदा नहीं हैं, जब आपकी शादी होगी उसके बाद जो आपकी आने वाली औलाद होगी उस तक हम ये प्रॉपर्टी ट्रांसफर करना चाहते हैं। तो सेक्शन 13 हमें तरीका बताता है कि आप कैसे ट्रांसफर करोगे। भाई अभी तो वो पैदा हुआ नहीं है बच्चा, तो हम कैसे उस तक प्रॉपर्टी ट्रांसफर कर पाएंगे। तो सेक्शन 13 हमें एक रूल बताता है कि उस तक पहुंचाने से पहले आपको जाहिर सी बात है किसी इंसान को पहले देना पड़ेगा मशीनरी ऑफ ट्रस्ट के जरिए, या किसी और इंसान को देना पड़ेगा। सपोज that आपके केस में हम आपको देंगे, ठीक है। उसके बाद सेक्शन 13 कहता है कि फिर जब आप बच्चे को दे रहे हैं तो बच्चे को पूरे तरीके से दीजिएगा, ये नहीं करिएगा कि बच्चे के पास जिंदगी भर तक रहेगी, ऐसा कुछ नहीं। बच्चे के पास प्रॉपर्टी पूरे तरीके से जाएगी, लाइफ इंटरेस्ट नहीं क्रिएट होना चाहिए बच्चे के फेवर में। जैसे उसके मान लीजिए कि हमने आपको दिया, आपको क्या करके दिया कि जिंदगी भर तक आपके पास रहेगी, फिर उसके बाद आपके औलाद के पास पूरी तरीके से चली जाएगी, उसके बाद जिंदगी भर वाली शर्त नहीं है। तो ये सेक्शन 13 के अंदर रूल बताया गया।
अब यहाँ पे हमें पता चल गया कि बच्चे के पास प्रॉपर्टी कैसे जाएगी, हमें सेक्शन 13 से ये रूल पता चल गया। अब बच्चे के फेवर में ये वेस्टेड इंटरेस्ट, प्रॉपर्टी कब वेस्ट करेगी, अभी हमने आपको बताया वेस्टेड इंटरेस्ट, कंटिंजेंट इंटरेस्ट क्या होता है। बच्चे के फेवर में ये प्रॉपर्टी कब वेस्ट करेगी, इसका जवाब section 20 transfer of Property Act के अंदर हमें मिलता है। वो बताता है कि बच्चा जैसे ही पैदा होता है प्रॉपर्टी उसके पास वेस्ट करेगी, यानी प्रॉपर्टी उसकी हो जाएगी अनलेस की कोई कंट्रेरी इंटेंशन ना दी गई हो। यानी मान लीजिए जो हमने ट्रांसफर करा है, जो ट्रांसफर में हमने बातें लिखी हैं उसके अंदर हमने कोई अगेंस्ट बात ना बोल दी गई हो, अगर ऐसी कोई बात हमने नहीं बोली है कि इस बच्चे के पास कब जाएगी, जैसे हमने शर्त लगा दिया कि जब वो 18 साल का होगा या जब तक वो 10 साल का नहीं होता है या जब तक 15 साल का नहीं होता, इस तरह की अगर हमने कोई शर्त नहीं लगाई कि ये प्रॉपर्टी उसकी तब होगी जब वो 15 साल का होगा, अदरवाइज नहीं है। अगर हमने कोई शर्त नहीं लगाई है तो इस तरह के केसेस में जैसे ही वो प्रॉपर्टी, जैसे ही वो पैदा होगा प्रॉपर्टी उसको वेस्ट हो जाएगी, वेस्ट उसके फेवर में वेस्ट करेगी, प्रॉपर्टी उसकी हो जाएगी। अगर वो मर गया तो उसके जो उत्तराधिकारी होंगे प्रॉपर्टी उनके पास जाएगी, ना कि रिवर्ट बैक होकर ट्रांसफरर के पास हो जाएगी। तो ये प्रॉपर्टी वेस्ट कहने का मतलब है। लेकिन अगर शर्त लगा दिया तो वेस्टेड इंटरेस्ट उसके फेवर में नहीं क्रिएट हुआ है, उसके फेवर में कंटिंजेंट इंटरेस्ट क्रिएट हुआ है। तो अगर शर्त नहीं पूरी हुई, नहीं पहुंचा वो 15 साल तक, उससे पहले ही उसकी डेथ हो गई, तो प्रॉपर्टी रिवर्ट बैक होकर ट्रांसफरर के पास आ जाएगी। तो अब सेक्शन 20 हमें इस बात का जवाब देता है कि चलिए सेक्शन 13 के अंदर हमें यह पता चल गया कि एक बच्चे तक प्रॉपर्टी कैसे पहुंचाई जाएगी, एक रूल पता चल गया। 20 के अंदर हमें यह भी पता चल गया कि वो पैदा होगा तो उसके फेवर में वेस्टेड इंटरेस्ट क्रिएट हो जाएगा। अब सेक्शन 14 जो है, सेक्शन 14 जो है हमसे वो ये कहता है सेक्शन 14 कि अब चलो कि अब आप मान लीजिए कि चाहते हो कि प्रॉपर्टी जो आप वेस्टेड इंटरेस्ट क्रिएट हो रहा है बच्चे के फेवर में, आप चाहते हो कि उसको फौरन ना मिले प्रॉपर्टी, फौरन वेस्टेड इंटरेस्ट ना क्रिएट हो बच्चे के फेवर में, तो आप उस पर शर्त इंपोज कर सकते हो कि भाई उसके पास प्रॉपर्टी कब जाए, बच्चे के पास प्रॉपर्टी कब जाए। आपको चलो थोड़ा सा छूट और दे देते हैं। वो छूट क्या है कि जब तक बच्चा बालिग नहीं हो जाता है, बालिग कब होता है बच्चा? 18 साल का जब वो हो जाता है, तो 18 साल तक आप प्रॉपर्टी को और टाई अप कर सकते हो। 13 से हमें पता चला बच्चे तक प्रॉपर्टी कैसे पहुंचती है, 14 से ये पता चल रहा है कि बच्चे तक ठीक है आप पहुंचाना चाहते हो, लेकिन चलो आप नहीं फौरन देना चाहते हो कि वो पैदा हुआ हो फौरन चली जाए, आप शर्त इंपोज करके उसको और रोक सकते हो प्रॉपर्टी को, वो कब तक? 18 साल तक। ठीक है, तो अब सेक्शन 14 जो है बस इतना ही हमें मेन चीज बताता है, जो मेन क्रक्स है सेक्शन 14 का वो यही है कि प्रॉपर्टी को आप कितना टोटल टाइम तक जो है टाई अप कर सकते हो, फंसा सकते हो, रोक सकते हो। वो क्या है कि जो आपने लाइफ इंटरेस्ट क्रिएट करा है उससे पहले जो बच्चे के केस में था, एक को, दो को, तीन को दिया आपने प्रॉपर्टी, ए के बाद बी को जाएगी, बी के बाद सी को जाएगी, जो लाइफ इंटरेस्ट है उन लोगों का तो एक टाइम पे होना जरूरी है।
उसके बाद अगर आपने ये बोला है कि आने वाले एक बच्चे को पास पूरे तरीके से जाएगी प्रॉपर्टी, तो उस बच्चे को पूरे तरीके से देने से पहले भी आप कुछ टाइम और पोस्टपोन कर सकते हो। वो क्या है, उस बच्चे की मिनॉरिटी तक। मिनॉरिटी का मतलब जब तक वो बालिग ना हो जाए, बस। According to section 13, the entire remaining interest of the transfer must be conveyed to him, but that provision does not provide as to when the interest shall vest in the unborn. यानी 13 में ये तो बता दिया गया कि बच्चे तक प्रॉपर्टी कैसे पहुंचेगी, लेकिन ये नहीं बताया गया कि उसके पास इंटरेस्ट कब वेस्ट करेगा। इसका जवाब मिलता है सेक्शन 20 के अंदर। सेक्शन 20 जो है ये बताता है of this act that where on a transfer of property and interest then is created for the benefit of a person not then living, he acquires upon his birth. देखिए सेक्शन 20 के अंदर बताया गया he acquires upon his birth unless a contrary, जो हमने बताया था, unless a contrary intention appears from the transfer vested interest. कौन सा इंटरेस्ट एक्वायर कर रहा है? वेस्टेड इंटरेस्ट अपना पैदा होते ही। Although he may not be entitled to the enjoyment thereof immediately on his birth. तो सेक्शन 20 से हमें यह पता चल गया कि बच्चे के फेवर में वेस्टेड इंटरेस्ट कब क्रिएट होगा। तो ये बता रहा है कि जैसे वो पैदा होगा वेस्टेड इंटरेस्ट उसके फेवर में क्रिएट हो जाएगा, अनलेस की कंट्रेरी इंटेंशन ना अपीयर हो कि आपने कुछ और चीज उसके अंदर मेंशन कर दिया हो, कोई शर्त लगा दी हो। अब आगे बढ़ते हैं। The principle of section 14 goes further where the transferor does not wish to convey, लेकिन जहां पे ट्रांसफरर जो है फॉरन नहीं चाहता है कि बच्चा पैदा हो, प्रॉपर्टी उसके फेवर में वेस्ट करे, where the transferor does not wish to convey the property to the unborn person immediately on his birth, then he can postpone the vesting of property in him, but this postponement, this postponement should not exceed beyond the minority, minority of the unborn person. If it is postponed beyond his minority, the transfer in favor of unborn person shall become void. I hope कि आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी कि ये क्या बताना चाह रहा है कि आप प्रॉपर्टी जो है कितना पोस्टपोन कर सकते हो। हम लोग और पॉइंट इसके देख लेते हैं। एक हम लोग पहले इलस्ट्रेशन ले लेते हैं, थोड़ा सा आपको इलस्ट्रेशन से समझाने की कोशिश करते हैं। देखिएगा इलस्ट्रेशन। ए एक व्यक्ति है, ए एक व्यक्ति है, सही दिख रहा है ना, ए एक व्यक्ति है, अपनी प्रॉपर्टी बी को ट्रांसफर करता है, बी को ट्रांसफर करता है अपनी प्रॉपर्टी फॉर लाइफ, कि ये तुम्हारे पास जिंदगी भर के लिए रहेगी, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि तुम्हारे मरने के बाद ये सी के पास जाएगी।
ठीक है, ये भी समझ में आ गया। उसके बाद तुम्हारा सी के मरने के बाद ये डी के पास जाएगी, ये भी समझ में आ गया कि ए अपनी प्रॉपर्टी बी को ट्रांसफर करता है, उस पर यह शर्त रहती है कि बी के मरने के बाद सी के पास जाएगी, सी के मरने के बाद डी के पास जाएगी, ये शर्त इंपोज कर देता है ए। ठीक है, फिर डी के मरने के बाद जो है ये डी के बेटा जो है ई, डी का जो बेटा है अनबॉर्न, उसके पास जाएगी एब्सोल्युटली, ये शर्त लगाता है। ठीक है, अब ये तीनों लोग जो हैं ये ट्रांसफर करने के दौरान जो है ये तीनों, ये तीनों जिंदा हैं। अब देखिए म्यूजिक कहीं से बजने लगी, कोई शादी वगैरह हो रही है लग रहा है, डीजे जा रहा है, कितनी तेज़ी से बजाते हैं, कोई रूल नहीं, कोई रेगुलेशंस नहीं यहाँ पे। आप सोच लीजिए कि हमारे कमरे में दो दो विंडो है, इसी वजह से इतना शोर शराबा होता है, दो दो डोर है, लेकिन उसके बाद भी खुलेआम डीजे बजते हैं, लेकिन यहाँ के लोग सीरियसली लेते ही नहीं चीज़ों को। अब मुझे लग रहा है वीडियो रोकना पड़ेगा क्या। चलिए, I hope कि आपको मेरी आवाज़ तेज़ आ रही होगी, आप लोग मेरी बात पे ध्यान दीजिएगा कि हम क्या बोल रहे हैं। हम उसको और ऊपर कर लेते हैं माइक को, बहुत तेज़ आवाज़ आ रही है, मुझे बहुत तेज़ सुनाई दे रही है, पता नहीं अब आप लोगों के पास कितनी तेज़ जाएगी। तो अब हम आप लोगों को क्या बता रहे थे कि यहाँ पे ए ने अपनी प्रॉपर्टी बी को ट्रांसफर करा, शर्त लगा दिया कि तुम्हारे मरने के बाद सी के पास जाएगी, सी के मरने के बाद डी के पास जाएगी, सी के मरने के बाद डी के पास जाएगी। जिस वक्त ये ट्रांसफर कर रहा था ये तीनों के तीनों जो है जिंदा थे, और फिर उसके बाद एब्सोल्युटली ये जाएगी ई के पास जो अनबॉर्न पर्सन है, ई जो है डी का बेटा ई इसके पास चली जाएगी एब्सोल्युटली। तो ये जो ए ने प्रॉपर्टी को ट्रांसफर करा है, ई तक भेजने की कोशिश करी है, ये पूरे तरीके से वैलिड शर्त है, ये किसी भी रूल के अगेंस्ट नहीं जा रही है, शर्त वैलिड है पूरी तरीके से। इन दोनों तीनों का जिंदा होना और इसके पास प्रॉपर्टी को एब्सोल्युटली भेजना, ठीक है, ये अनबॉर्न पर्सन है, प्रॉपर्टी एब्सोल्युटली जाएगी। और एक शर्त यह है कि इसके पैदा होने से पहले, यानी इसके मरने से पहले इसको पैदा हो जाना, डी के जो लास्ट यहाँ पे इंटरेस्ट है ये खत्म होने से पहले इसका वजूद में आ जाना ई का, क्योंकि अगर ये वजूद में नहीं आएगा, ये खत्म हो जाएगा तो फिर प्रॉपर्टी किसकी हुई, तो वहां पे एक एबियंस हो गया प्रॉपर्टी के ओनरशिप की, मतलब भाई प्रॉपर्टी उस वक्त किसकी है, एक तरीके से प्रॉपर्टी एक मोमेंट के लिए भी बिना मालिक के नहीं हो सकती है। तो अगर ये मर गया और ये नहीं पैदा हुआ तो, तो जो इंटरेस्ट क्रिएट होता है इसके फेवर में वो समाप्त हो जाएगा, प्रॉपर्टी वापस ए के पास चली जाएगी। तो यानी ई का जो है इसके मरने से पहले वजूद में आ जाना, ये जरूरी है। तो ये अगर शारीरिक शर्त लगाई जाती है तो ये पूरी तरीके से शर्त वैलिड है, ये किसी भी रूल के अगेंस्ट नहीं जा रही है, ठीक है, ये किसी भी रूल के अगेंस्ट नहीं जा रही है। अब सेक्शन 14, ये सेक्शन 13 के अंदर ही बताया गया रूल। सेक्शन 14 फर्दर क्या कह रहा है कि अब अगर आप इसको फौरन नहीं देना चाहते हो, तो अगर आप फौरन नहीं देना चाहते हो तो आप कब तक के लिए पोस्टपोन कर सकते हो इसके फेवर में इंटरेस्ट को वेस्ट करने को, वो है इसकी माइनॉरिटी तक। वो क्या हुई माइनॉरिटी? 18 साल। 18 साल आमतौर पर रूल मान के चला जाएगा, अनलेस कि उसके लिए गार्जियन अपॉइंट किए गए हों, उस साल में वो 21 साल होती है, लेकिन जिस वक्त हम क्रिएट कर रहे हैं हमें तो नहीं पता कि उस बच्चे के फेवर में गार्जियन अपॉइंट किए जाएंगे, तो 18 साल मान के चला जाएगा। तो अब ये कह रहा है कि अब आप जो प्रॉपर्टी ट्रांसफर कर रहे हैं ई को, आप कब तक प्रॉपर्टी फंसी रहेगी, ये इनके टाइम तक, इनके टाइम तक, इनके टाइम तक, प्लस ये 18 साल, इतने वक्त तक आपको इजाजत है कि प्रॉपर्टी इसके फेवर में वेस्ट करने से आप प्रॉपर्टी को टाई अप कर सकते हैं, पोस्टपोन कर सकते हैं वेस्टिंग को, कि इसके फेवर में वेस्ट होने से पहले प्रॉपर्टी इतने समय तक जो है पोस्टपोन रहे, इसके फेवर में आने से पहले। तो ये टोटल टाइम है, ठीक है। अब इसके अंदर हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं कि ये जिस वक्त जितने वक्त जिया, ये जिया, ये जिया, उसके बाद ये, तो इतने समय तक की इजाजत है हमारे पास सेक्शन 14 के हिसाब से कि प्रॉपर्टी जो है वो टाई अप रहे। आप रोक सकते हैं, पोस्टपोन कर सकते हो वेस्टिंग, वेस्टिंग को प्रॉपर्टी के, प्रॉपर्टी को फंसा सकते हो, टाई अप रख सकते हो, बस यही सेक्शन 14 के अंदर बताया गया है। बस ये मेन हमने आपको रूल बताया इलस्ट्रेशन के जरिए। जैसे अब कुछ पॉसिबिलिटीज हम लोग और लेते हैं। जैसे मान लीजिए कि ए ने अपनी प्रॉपर्टी बी को दिया कि ये तुम्हारे पास रहेगी जिंदगी भर, उसके बाद सी के पास जाएगी, सी के पास भी रहेगी जिंदगी भर, उसके बाद डी के पास जाएगी, डी के पास भी रहेगी जिंदगी भर। ये सारे लोगों का इस वक्त जिंदा होना जरूरी है जिस वक्त ये प्रॉपर्टी इसको दे रहा है, ठीक है, ये तभी हो पाएगा पॉसिबल। फिर उसके बाद ई के बेटे के पास जाएगी जो अभी अनबॉर्न पर्सन है, ठीक है, लेकिन ई के पास जाएगी तब जब अगर ई 18 साल का होगा तो। अगर हमने ऐसी कोई शर्त लगा दिया कि ई के पास तब जाएगी जब वो 18 साल का होता है, तो यहां पे एक कंटिंजेंट इंटरेस्ट क्रिएट हो गया, यहां पे एक कंटिंजेंट इंटरेस्ट क्रिएट हो गया। देखिए शर्त 18 साल तक मैक्सिमम आप लगा सकते हैं, इंपोज कर सकते हैं, 18 साल के ऊपर ना जाए, 18 साल से कम भी हो सकती है, 5 साल लगा लीजिए, 9 साल, 10 साल, 18 साल के ऊपर नहीं लगा सकते हैं, सेक्शन 14 मना करता है क्योंकि उसने माइनॉरिटी का वर्ड इस्तेमाल कर दिया। तो माइनॉरिटी कहने का मतलब कि जितने तक आप प्रॉपर्टी को टाई अप कर सकते हो। तो अगर शर्त लगा दिया कि 18 साल के बाद इस तरह की अगर कोई शर्त लगा दिया तो कंटिंजेंट इंटरेस्ट क्रिएट हो गया, क्योंकि सेक्शन 20 में क्या लिखा हुआ है कि अनलेस कंट्रेरी इंटेंशन अपीयर, अगर कंट्रेरी मतलब कोई अलग, कोई विपरीत इंटेंशन आपकी नहीं पता चलती है तो बच्चे के पैदा होते ही वो वेस्टेड इंटरेस्ट एक्वायर कर लेगा। अगर ऐसा नहीं है तो फिर वो कंटिंजेंट इंटरेस्ट क्रिएट होगा। तो अगर हमने शर्त लगा दिया है कि 18 साल के पास, 18 साल के जब वो हो जाएगा तब जाएगी, उससे पहले अगर इसकी डेथ हो गई तो कंटिंजेंट इंटरेस्ट क्रिएट होने का मतलब कि प्रॉपर्टी वापस चली आएगी इसके पास।
और अगर ऐसी कोई शर्त नहीं लगी है तो मान लीजिए कि जैसे ये पैदा होता है ये वेस्टेड इंटरेस्ट एक्वायर कर लेता है, अब ये कभी भी मरे तो अब प्रॉपर्टी इसके जो लीगल एयर्स होंगे उनके पास जाएगी, ना कि वापस ए के पास आएगी। हम बहुत सरल से शब्दों में समझाने की कोशिश कर रहे हैं, आप लोगों को समझना पड़ेगा ये सारी चीजें कि हम यहाँ पे क्या चीज बता रहे हैं। इस वीडियो को कई बार देखिएगा, मेरे नोट्स पढ़िएगा और फिर बेयर एक्ट की लैंग्वेज पढ़िएगा, आपको अपने आप से चीजें समझ में आने लगेंगी कि हम क्या क्या बता रहे हैं। सेक्शन 13 को ये सेक्शन कंटिन्यू कर रहा है, आगे ले जा रहा है बस थोड़ा सा, ठीक है। सेक्शन 13 के अंदर हमने आपको बताया था कि एक बच्चे तक प्रॉपर्टी कैसे पहुंचाई जाती है, उसी के लिए सेक्शन 20 जवाब देता है कि वो बच्चा वेस्टेड इंटरेस्ट कब अक्वायर करेगा प्रॉपर्टी को। ये कहता है कि ठीक है भाई, वेस्ट आप प्रॉपर्टी जो वेस्टेड इंटरेस्ट आप क्रिएट करना चाहते हो उसको थोड़ा और पोस्टपोन करना चाहते हो, फौरन नहीं देना चाहते हो बच्चे को, तो मैक्सिमम पीरियड 18 साल तक प्रॉपर्टी को और रोक सकते हो, ठीक है। लेकिन इसका पैदा होना जरूरी है इसके मरने से पहले, डी के मरने से पहले ई का वजूद में आना जरूरी होगा। बस इतना, इतना ही सेक्शन 14 के अंदर मेन बातें बताई गई हैं, ठीक है। The object of law is no property should not be tied up और inalienable for an indefinite period. ये बता रहा है कि लॉ का ऑब्जेक्ट इस तरह के कानून इसलिए बनाए गए हैं ताकि प्रॉपर्टी जो है हमेशा तक के लिए फंसी ना रहे। भाई अगर हमेशा तक के लिए प्रॉपर्टी फंसी होने लगेगी तो हर इंसान को अपनी प्रॉपर्टी बहुत चहीती होती है। हम भी ये शर्त लगा देंगे, आप भी ये शर्त लगा देंगे, तो सबकी सारी की प्रॉपर्टी फंसी रहेगी। कभी हम लोग खरीदने निकलेंगे तो पता चलेगा कि जो व्यक्ति है उसके पास पावर ऑफ एलिनेशन है ही नहीं, ना बेच ही नहीं सकता है, ट्रांसफर ही नहीं कर सकता, कुछ हो ही नहीं सकता है। जब प्रॉपर्टी ट्रांसफर ही नहीं होगी तो प्रॉपर्टी से जो फायदे निकलते हैं, जो समाज तक पहुंचते हैं, कोई फायदा ही नहीं उस प्रॉपर्टी का होगा। प्रॉपर्टी सर्कुलेट ही नहीं होगी, सारी एक जगह जमी रहेगी। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखा रहेगा कि प्रॉपर्टी हमेशा तक फंसी न रहे। Frequent disposition of property is in the interest of the society and also necessary for its more beneficial enjoyment. The rule against perpetuity protects the object of law that the property should be in motion. Property transfer होती रहनी चाहिए। देखिए हमने आपको बताया in any disposition perpetuity may arise in two ways. हमने आपको बताया था कि किसी भी प्रॉपर्टी को ट्रांसफर करने में परपेचुटी दो तरीके से अराइज हो सकती है, कि प्रॉपर्टी को दो तरीके से फंसाया जा सके, इनएलिनेबल बनाया जा सके। Taking away the transferee's power of alienation, कि आपको हम दें और कह दें कि अब आप इसको बेच नहीं सकते हो, जो सेक्शन 10 से कवर हो जाती है वो उसको वॉइड डिक्लेयर कर देता है, तो इसका काम खत्म हो गया। दूसरा, by creating future remote interest, future remote interest create करते चले जाएं, इसके बाद इसके पास जाएगी, उसके बाद उसके पास जाएगी, इस तरीके से उसके अंदर टाइम लिमिट लगाते चले जाएं। तो अब एक तो हो गया कि हमने पावर ऑफ एलिनेशन छीन लिया, दूसरा जो है रिमोट इंटरेस्ट क्रिएट करते चले जाएं फ्यूचर में। तो एक को तो सेक्शन 10 ने वॉइड डिक्लेयर कर दिया, पावर ऑफ एलिनेशन छीन लेना, दूसरे को सेक्शन 14 कवर करता है।
अब देखिए हम लोग इंग्रेडिएंट्स देखते हैं सेक्शन 14 के, फिर लास्ट में हम लोग बेयर एक्ट की लैंग्वेज देखेंगे। पहली है सेक्शन 14 के अंदर there is a transfer of property, एक प्रॉपर्टी का ट्रांसफर होना चाहिए सेक्शन 14 के अंदर, यानी एक इंटरेस्ट ट्रांसफर होना चाहिए, प्रॉपर्टी का ट्रांसफर होना चाहिए। The transfer is for the ultimate benefit of an unborn person who is given absolute interest, कि अब वो प्रॉपर्टी जो आप ट्रांसफर कर रहे हैं उसके अंदर जो शर्तें रखी गई हैं उस शर्तों के अंदर जो प्रॉपर्टी का एंड होगा कि अब एट लास्ट ये किसके पास जाएगी अल्टीमेटली, वो होगा एक अनबॉर्न पर्सन जो अभी पैदा नहीं हुआ है, एग्जिस्टेंस में नहीं है, उसके पास वो अल्टीमेटली जाएगी, ये हो रहा होगा, ठीक है। दूसरी चीज, तीसरी चीज, the vesting of interest in favour of ultimate beneficiary is preceded by life और लिमिटेड इंटरेस्ट और लिविंग पर्सन। हमने जो सेक्शन 13 के अंदर आपको बताया था कि अब अल्टीमेट बेनिफिशियरी तक प्रॉपर्टी पहुंचाने से पहले आपको कुछ लाइफ इंटरेस्ट क्रिएट करने पड़ेंगे। भाई जो बच्चा अभी पैदा ही नहीं हुआ उसके पास प्रॉपर्टी हम कैसे ट्रांसफर करेंगे, किसी ना किसी एक ट्रस्ट पे देनी पड़ेगी, किसी एक बंदे को देनी पड़ेगी। जैसे आपके औलाद तक पहुंचाना, अभी तो आपकी शादी भी नहीं हुई तो कैसे पहुंचाएंगे, पहले आप ही को तो देना पड़ेगा। The ultimate beneficiary must come into existence before the death of the last preceding living person. अब आपकी औलाद, अगर जैसे मान लीजिए कि हमने कई सक्सेसिव इंटरेस्ट क्रिएट किया है कि पहले ये प्रॉपर्टी हम ए को देंगे, ए के बाद बी को, बी के बाद आपको, फिर आपके बाद आपकी औलाद को, तो अब जो आपकी औलाद है उसको दुनिया में आ जाना चाहिए आपकी डेथ से पहले, ये इसका कहने का मतलब है, ठीक है। क्योंकि अगर आपकी औलाद नहीं हुई, आपकी डेथ हो गई, तो क्या होगा, प्रॉपर्टी का इंटरेस्ट किसके फेवर में होगा, प्रॉपर्टी रिवर्ट बैक होकर हमारे पास आ जाएगी, क्योंकि बिना मालिक के तो होगी नहीं प्रॉपर्टी, किसी ना किसी से तो उसका इंटरेस्ट जुड़ा होगा, तो किसी भी एक मोमेंट जो है प्रॉपर्टी इस कंडीशन में नहीं हो सकती है, ठीक है। तो प्रॉपर्टी रिवर्ट बैक होकर मेरे पास आ जाएगी। पांचवा, vesting of interest in favour of ultimate beneficiary may be postponed only up to the life और लाइव्स ऑफ लिविंग पर्संस। जैसे हमने आपको एग्जांपल दिया था ए बी सी, वो ए बी भी हो सकता है, ए बी सी डी कई लोगों को भी आप दे सकते हैं सक्सेसिव इंटरेस्ट क्रिएट करके, पर शर्त है कि सब उस वक्त जिस वक्त हम आपको दे रहे हैं सब लोगों का जिंदा होना जरूरी है। तो उन लोगों की जिंदगी भर तक plus, plus minority of ultimate beneficiary, plus हम चाहते हैं कि बच्चे को फौरन ना मिले तो हमने एक शर्त ये भी लगा दिया कि जब तक वो 18 साल का ना हो जाए तब तक प्रॉपर्टी जो है जो लास्ट इंटरेस्ट जिसके फेवर में क्रिएट करा है उसके पास रहेगी, ठीक है। तो जिसके फेवर में हमने लास्ट इंटरेस्ट करा है जब तक वो जिंदा रहेगा उसके लाइफ भर, ला, जिंदगी भर तक उसके पास रहेगी प्रॉपर्टी, ठीक है।
उसकी ज़िंदगी हो गई, उसके बाद बच्चे को अब हमने प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र करी तो बच्चे की जो उम्र होती है, जैसे जब तक वो बालिग नहीं हो जाता 18 साल तक, तो 18 साल तक फंसी रहेगी। एक पॉइंट यहाँ पे और आता है कि अगर मान लीजिए कि बच्चे की जो 18 साल उम्र होती है, अगर बच्चा माँ के पेट में आ गया है तो वहाँ पे क्या हो जाएगा कि जो प्रायर इंटरेस्ट क्रिएट हुआ है, जैसे हमने आपको दिया है, उस टाइम तक आपकी ज़िंदगी भर के साथ साथ उसमें पीरियड ऐड हो जाएगा, जेस्टेशन पीरियड जब तक बच्चा माँ के पेट में है वो पीरियड ऐड हो जाएगा, उसके साथ साथ फिर 18 साल मिनॉरिटी का, ठीक है। Rule against perpetuity under English law and Indian law. English law allow 21 years in gross after life or lives in being, while Indian law only allow the period of minority after life or lives in being. But in case court appoint the guardian, the minority age postponed to 21 years. ये चीज़ें डिटेल्स आपको मेरे नोट्स में मिल जाएंगी। देखिए एक इलस्ट्रेशन है यहाँ पे, आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। Where a property is transfer to A, जहाँ प्रॉपर्टी जो है ए को ट्रांसफर करेगी फॉर लाइफ, जिंदगी भर के लिए, उसके बाद टू एन अनबॉर्न पर्सन, फिर एक अनबॉर्न पर्सन के पास, when he attains the age of 19 years, 19 years, शर्त लगा दिया गया कि ये प्रॉपर्टी उसके पास जाएगी जब वो 19 साल का हो जाएगा। The transfer to unborn person void under section 14। अब ये जो ट्रांसफर करना है बच्चे के हित में, ये वॉइड होगा। क्यों वॉइड होगा? क्योंकि यहाँ पे 19 साल शर्त लगा दिया गया कि जब वो 19 साल का हो जाएगा तब तक कि हमने वेस्टिंग को पोस्टपोन कर दिया। तो ये वेस्टिंग 19 साल तक कैसे हो रही है? क्योंकि वो बालिग तो 18 साल का हो रहा है, सेक्शन 14 तो माइनॉरिटी की बात कर रहा है कि उसके माइनॉरिटी तक प्रॉपर्टी को आप और टाई अप कर सकते हो। ये तो 19 इयर्स पे जा रहे हैं, तो इसका मतलब है कि 19 इयर्स अगर लगा रहे हैं तो ये जो ट्रांसफर करना है ये वॉइड हो जाएगा। The transfer to unborn is void under section 14, ठीक है। So far as living person are concerned, there is no difficulty. A number of life interest or limited interest may be created in their favor. ये कह रहा है कि अगर लोग जिंदा हैं और आप प्रॉपर्टी को ट्रांसफर करना चाहते हो तो उसमें चाहे एक के बाद दूसरे को, दूसरे के बाद तीसरे को, चाहे जितने जितने सारे लोगों को दे दो, कोई प्रॉब्लम नहीं। सेक्शन 14 उस चीज को मना नहीं करता है। अब देखिए टोटल पीरियड जो है कब तक के लिए हम प्रॉपर्टी को टाई अप कर सकते हैं। Where the unborn person come into existence at or before the expiry of the last prior interest, ठीक है। अगर अनबॉर्न पर्सन जो है वो लास्ट जो इंटरेस्ट था उसके ख़त्म होने से पहले पैदा हो जाता है। अब जैसे एग्जाम्पल के जरिए समझेगा, ये कह रहा है कि जैसे ए ने प्रॉपर्टी दिया बी को उसके ज़िंदगी भर के लिए, फिर बी के बाद सी के पास जाएगी उसके ज़िंदगी भर के लिए, फिर सी के बाद डी के पास जाएगी उसके ज़िंदगी भर के लिए। अब उसके बाद डी के अनबॉर्न पर्सन के पास जाएगी जो ई है।
ठीक है, अनबॉर्न के पास जाएगी एब्सोल्युटली। तो अब ये कह रहा है कि ई का डी के मरने से पहले वजूद में आ जाना चाहिए। तो उस केस में क्या होगा, कब कितने टाइम तक जो परपेचुटी है, कितने वक्त तक जो है प्रॉपर्टी फंसी रहेगी, टाई अप रहेगी, लाइफ और life plus minority of the unborn person in being. अब देखिए ए ने प्रॉपर्टी दी थी बी को, उसके बाद सी के पास गई, डी के पास गई, देखिए फंसा हुआ है, ये ये सारे लोग ट्रांसफर नहीं कर सकते, किसी के पास पावर ऑफ एलिनेशन नहीं है। फिर उसके बाद ई के पास चली गई, ई की माइनॉरिटी तक, उसके साथ प्लस हम लोग ऐड कर लेंगे 18 ईयर्स और ऐड हो जाएगा इसके अंदर, ठीक है। उसी तरीके से where the unborn person is in womb at the cessation of the last prior interest. अब जो सबसे आखिरी वाला बंदा था उसके मरने के <coughs> उसके मरने के बाद बच्चा जो है, मतलब उसके मरने से पहले बच्चा जो है माँ के पेट में आ गया था, उसके मरने से पहले माँ के पेट में बच्चा आ गया था, पर अभी वो पैदा नहीं हुआ, तो उस केस में क्या हो जाएगा, लाइफ और life in being plus period of gestation जब तक वो पेट में रहेगा, और plus period of minority of unborn person. बस ये बता रहा है if the period postponing the vested of property exceeds beyond the above mentioned period it shall be void and unborn person will not get the property transferred. अगर आपने जो उसके अंदर शर्तें लगाई वो इनसे ऊपर जाती है तो प्रॉपर्टी जो आपने अनबॉर्न के फेवर में क्रिएट करी है वो उसके पास नहीं जाएगी, प्रॉपर्टी रिवर्ट बैक होकर ट्रांसफर के पास आ जाएगी। अब इसके कुछ एक्सेप्शंस भी हैं रूल अगेंस्ट परपेचुटी के, कुछ अपवाद हैं। देखिए अब हमने आपको बता दिया कि आप इस तरीके से प्रॉपर्टी फंसा नहीं सकते हैं, तो ये मेनली जो है कमर्शियल पर्पस के लिए है कि जब हम कमर्शियल पर्पस के लिए लेन देन करने के लिए प्रॉपर्टी को ट्रांसफर कर रहे हैं, ना कि अगर आप समाज के फायदे के लिए, भाई समाज के फायदे के लिए होते हैं कि भाई हम ये मकान दे रहे हैं इसको हमेशा स्कूल के लिए इस्तेमाल किया जाएगा, हमेशा कोई धर्म के लिए इस्तेमाल किया जाएगा, लोगों की हेल्प करने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। जैसे आप मुस्लिम लॉ में भी जानते हैं प्रॉपर्टी को वक्फ कर दिया जाता है कि लोग आएँगे यहाँ पे रुकेंगे, यहाँ पानी पिएंगे, इस तरीके से आप प्रॉपर्टी जो है आप दे सकते हैं चैरिटेबल पर्पस के लिए, वक्फ के लिए, ट्रस्ट करने के, ट्रस्ट के लिए। उसमें आप चाहे जितना इंडेफिनिट पीरियड तक के लिए शर्त लगा सकते हैं वो वैलिड रहेगी, ठीक है, लोग के लोगों के हित के लिए, समाज के लिए। ये टीपीए के अंदर सेक्शन 18 के अंदर साफ तौर पे बताई गई है। देखिए transfer for the benefit of public according to section 18 of TPA, if the property is transferred for the benefit of public in the advancement of religion, knowledge, commerce, health, तो वो ट्रांसफर वॉइड नहीं होगा। जैसे देखिए सेक्शन 18 में क्या बोला गया है, सेक्शन 18 टीपीए में बोला गया है the restriction in section 14, 16, हम लोग कौन सा सेक्शन पढ़ रहे हैं, 14। तो सेक्शन 18 कह रहा है टीपीए का कि जो रिस्ट्रिक्शन दिए गए हैं 14, 16 और 17 में shall not apply in case of a transfer of property for the benefit of the public in the advancement of religion, कोई रिलीजन को बढ़ाने के लिए, नॉलेज को, कॉमर्स, हेल्थ, सेफ्टी और any other object beneficial to mankind, ठीक है। तो एक एक्सेप्शन ये हो गया।
दूसरा, property settled upon individuals for memorable public services may be exempted from the operation of this rule. उसी तरीके से the rule against perpetuity applies when interest in property is created and has no application to personal contracts. जो पर्सनल कॉन्ट्रैक्ट्स हो रहे हैं उसके ऊपर नहीं लागू होगा रूल अगेंस्ट परपेचुइटी। जहां पे प्रॉपर्टी ट्रांसफर हो रही है सो सिर्फ उसके ऊपर होगा। हमने आपके साथ कोई पर्सनल कॉन्ट्रैक्ट किया हुआ है साइड बाय साइड कि जैसे आप हम ही को देंगे ये और आप किसी और को नहीं देंगे, इस तरीके का हमने कोई पर्सनल कॉन्ट्रैक्ट किया हुआ है तो उसके ऊपर लागू नहीं होगा। The rule against perpetuity applies when interest in property is created. जब सामने वाले के फेवर में आप इंटरेस्ट क्रिएट कर रहे हो उसके साथ कोई शर्त लगा के प्रॉपर्टी ट्रांसफर कर रहे हो, and has no application to personal contracts. A contract for sale of property does not of itself create any interest in such property. ये कह रहा है कि अगर आप कॉन्ट्रैक्ट करते हो प्रॉपर्टी को बेचने के लिए तो वो कोई इंटरेस्ट क्रिएट नहीं कर रहा है। Thus a contract to pay money to a person, his heirs or legal representatives upon a future contingency which may happen beyond the period prescribed would be perfectly valid. अगर आप कोई ऐसा कॉन्ट्रैक्ट करते हो कि हम पैसा देंगे तुम्हारे लीगल एयर्स को, लीगल रिप्रेजेंटेटिव्स को, अपॉन कोई फ्यूचर में कोई कंटिजेंसी होती है जो इसमें लिमिट बताई गई है जितनी 18 साल तक पूरी ऐड करके उससे भी आगे जाती है, वो वैलिड रहेगी। The rule does not apply to contracts for perpetual renewal of leases. Renewal of leases भी आपने देखो कि जो लीजेस होती हैं बहुत लंबे लंबे समय, समय तक के लिए होती हैं, निन्यानवे निन्यानवे साल का, नब्बे साल का पट्टा होता है, तो उसमें रिन्यूअल ऑफ लीजेस को डाल के अगर आप प्रॉपर्टी ट्रांसफर करते हो तो बता रहा है कि उसके ऊपर रूल लागू नहीं होगा। The rule does not apply when only a charge is created which does not amount to a transfer of any interest. हमने इसको ऑलरेडी बताया था कि चार्ज जो है ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी नहीं होता है। Example, one property is made merely security for the payment of money. However, in the absence of a charge, payment of income to a payee from a generation to generation is void as offending the rule against perpetuity. A covenant of redemption in a mortgage does not offend the rule. Covenants for preemption. Covenants for preemption. Preemption मतलब कि कोई प्रॉपर्टी है, हमने आपके साथ है, मान लीजिए जुड़े हुए प्रॉपर्टी में हिस्से में है, हमने कहा कि भाई प्रॉपर्टी किसी बाहरी इंसान को बेचने से अच्छा है मुझसे तुम पूछ लेना, मैं खरीद लूंगा। तो उस तरह का कोई contract for preemption in respect of a land unrestricted in point of time do not offend the rule against perpetuity. ठीक है, अब हम लोगों ने रूल अगेंस्ट परपेचुइटी समझ ली, अब हम लोग इसको बेयर एक्ट में देखते हैं। हम्म, अब ये आपको समझ में आएगा, देखिए क्या कह रहा है।
No transfer of property can operate to create an interest which is to take effect after the lifetime of one or more persons living at the date of such transfer. ये कह रहा है कोई भी प्रॉपर्टी जो आप ट्रांसफर करते हैं can operate to create an interest, वो कोई इंटरेस्ट क्रिएट नहीं करेगी after the lifetime of one or more living person at the date of such transfer. याद करिए जो हमने आपको एक एग्जांपल दिया था कि सपोज that कि ए ने अपनी प्रॉपर्टी दिया है बी को, फिर उसने शर्त लगाया कि ये तुम्हारे पास जिंदगी भर के लिए रहेगी, फिर उसके बाद ये जाएगी सी के पास, उसके पास भी जिंदगी भर रहेगी, फिर डी के पास, फिर उसके बाद भी जिंदगी भर रहेगी, उसके बाद ये जाएगी ई के अनबॉर्न पर्सन के पास। तो ये क्या कह रहा है, no transfer of property can operate to create an interest which is to take effect after the life time of one or more living person at the date of such transfer. अब जब ये इसको ट्रांसफर कर रहा था ये सारे लोग जिंदा थे, ये भी जिंदा था, ये भी जिंदा था, ठीक है, ये अनबॉर्न हो सकता है, ई अनबॉर्न हो सकता है, लेकिन ये सारे लोग जिंदा थे। तो लाइफ टाइम ऑफ वन, ये एक भी बंदा हो सकता है, और more person living at the date of such transfer and the minority of some person. अब ये इसकी मिनॉरिटी तक, and the minority of some person who shall be in existence, वो एग्जिस्टेंस में होगा। हमने क्या बताया था कि इसके मरने से पहले इसका एग्जिस्टेंस में आना जरूरी है। Who shall be in existence, who shall be in existence at the expiration of that period, ठीक है, and to him if he attains full age. अब उस पर ऐसी शर्त लगा दिया गया कि उसके पास जाएगी if he attains full age, the interest creator is to belong. A covenant for pre-emption does not offend the rule against perpetuities and cannot be considered void in law. तो ये हम लोगों का सेक्शन 14 है। आप सेक्शन 13 को पहले देखिएगा, आपको बहुत अच्छे से समझने के बाद सेक्शन 13 फिर सेक्शन 14 में आइएगा, आपको बिल्कुल आसानी से समझ में आ जाएगा। सेक्शन 14 के अंदर कुछ भी नहीं है और आपका अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। आई होप कि आपको ये वीडियो क्लियर हुई होगी। Have a good day.